अस्सलाम अलेपुन फ्रेंज आकेदार रेसिपी में आप सब का स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुती टेस्टी मज़ेदार वेच पुलाओ उभी कूकर में आये देखते किस तरीके से बनाया जाता है सबसे पहले हम मिक्सर की जार में 6-8 हरी मिर्ची दालेंगे और थोड़ी सी कोतमील और इसे पानी दालकर पीस लेंगे मसाला पीस लेंगे बाद मैंने गैस पे कूकर रख दी हूँ इसमें दालूँगी तेल तेल डालने के बाद मैं इसमें डालोगी दो-तिन तेज पत्ता दो-तिन डाल चिनी के तुखडे तीन-चार लौव बीस-पच्चेस काली मिरी एक चम्मर शाही जीरा अभी हम इसको दो मिनट तक के भूलेंगे ताके मासाले में से अच्छी खुशबू आए दो मिनट घुनने के बाद मैं इसमें डालोगी दो-बारिक कटे हुए प्यास अभी हम प्यास को हलका सा कलर चेंज उने तक पस्पाएंगे देखिए प्यास का कलर चेंज हो चुका है अभी हम इसमें डालेंगे जो हरी मिर्ची कोट में से थे हूँ और हम इसमें दालेंगे दो चम्मच अधरक लसुल का फेस्ट अब हम इसे दो मिनिट तक के भुनेंगे मसाले को दो मिनिट मसाले को भुनने के बाद अब हम इसमें दालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर दो चम्मच जनिया पाउडर एक बारी कटेवे टमाटर अभी हम इसको टमाटर नरम होने तक के पकाएंगे देखिए टमाटर नरम हो चुके है देखिए मैंने थोड़े से रेजिटेबन लिएँ उसमें लिएँ थोड़े सी फुलावर थोड़ा हरा मटर दो तीन आलू थोड़े से गाजर थोड़े से बीन्स इसको मैंने धूदी हूँ अभी मैं इसको इसारे मसाले में डाल दूँगी अभी मैं इसमें डालूँगी चार चमस तक के दही और दालूँगी बारी कटी भी कोत्मी और दालूँगी थोड़े से पुदीना अब इन सारी चीज को मैं पांच मिनट तक के भूनूँगी देखे मसाला अच्छे से भून कर हो चुका है अब इन में इसमें दालूँगी दो गिलास बास्मती चावल को में दो कर ले लिए चावल को में दाल दूँगी आप चाहे तो कोई भी चावल ले सकते हैं चावल दालने के बाद अभी मैं इसमें दालूँगी अडाई गिलास पानी दो गिलास चावल ले थी मैं अडाई गिलास पानी दालूँगी अगर टेक्छे में बनाना होता तो मैं तीन गिलास दालती हम पूकर में बना रहे हैं इसे हमें धाई गिलास से दालना है अभी हम दालेंगे नमक स्वाथ के ही सबसे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखे चावल को अच्छे से मिक्स कर दियू और अभी मैं इसमें ढखकन ढखकन दो सीटी आने तक के पकाऊंगी तीसरी सीटी आने तक आने के टाइम हम गैस को बन कर देंगे देखे दो सीटी हो चुकी है अब हम इसको चेक करेंगे मैंने इसका भाप निकाल ली थी देखिए माशाला कि इतने अच्छे खिले खिले चावल बने है माशाला वेच पुलाओ बनकर तयार हो चुका है वीडियो पसंद आये तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंड में जरूर बताना वेच पुलाओ कैसे बना अल्ला हाफीज